हेलो एंड कैसे हो आप सब लोग। मैं हूं आशीष और आप देख रहे हो BIOLOGY WALA। मैं आपके लिए लेकर के आया हूं नई वीडियो जिसमें कि हम पढ़ेंगे एक important topic that is the frog. 11th class के chapter number 7 structural organisation in animal से हम frog को कवर करेंगे इस वीडियो में। ज़्यादा कुछ frog से नहीं आता है, पहले भी नीट में नहीं आता था, पर इस बार जो है NCERT ने इसी को केवल ऐड कर दिया है, तो मेरे को लगता है कि इससे सवाल बनेगा। तो हम इसको बस धीरे धीरे पढ़ेंगे क्योंकि इसमें चीज़ें जो हैं ज़्यादातर ह्यूमन से ही मैच करती हैं और आप जो ह्यूमन का जितना भी एनिमल फिजियोलॉजी पढ़ोगे वो सारा का सारा कलेक्टिव होकर के इसमें थोड़ी थोड़ी बातें उसकी की गई हैं। तो बस एक बार गो थ्रू होना है, इससे ज़्यादा सवाल यहाँ से नहीं पूछते, फिर भी हम इसको कवर कर लेंगे एक ही वीडियो में और ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी। होप सो आपको अच्छी लगेगी। और पहले वाली वीडियो अगर नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में जाकर के लिंक है, वहाँ जरूर देख लेना। मैं आपको नीट की तैयारी करा रहा हूँ 2024 के लिए, NCERT से BIOLOGY पढ़ा रहा हूँ। एक एक लाइन एक एक वर्ड आपको कवर कराया जाएगा, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट टॉपिक की अलग से वीडियो दी जाएंगी। और NCERT में नीट कहाँ से पूछता है, कैसे पूछता है, क्या पूछता है, वो पढ़ाऊंगा, कॉन्सेप्ट सारे दिए जाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, ज़्यादा बातें नहीं करते हैं। आज का टॉपिक है frog. तो भैया हमारा यहाँ पर हेडिंग है सबसे पहला, that is the frog can live both on land and fresh water and belong to the class amphibian phylum Chordata. तो आपको पता है frog एम्फीबियंस में आता है, जो कि आपके पानी में भी ज़मीन पर दोनों जगह रहते हैं। The most common species of frog is Rana tigrina. तो ये यहाँ पर एक बायोलॉजिकल नाम दिया गया है। लिखा है they do not have constant body temperature, their body temperature varies with the ambient temperature. देखो बाहर का जैसा टेम्परेचर होता है वैसे इनकी बॉडी बदल बदल लेती है। बर्ड्स और जो मैमल्स होते हैं वो आपको पता है वो आपके अपनी बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल करते हैं, मतलब रेगुलेट करते हैं। बाकी सब जो है वो रेगुलेट नहीं करते, दे आर कन्फर्मर्स, वो कन्फर्म करते हैं, चेंज कर लेते हैं एम्बियंट टेम्परेचर के साथ में। तो उनको हम cold blooded animals poikilothermous organism कहते हैं। लिखा है they do not have constant body temperature, that is their body temperature varies with temperature that environment. Such animals are called cold bodied और पोइकिलोथर्म्स। तो यहाँ से एक सवाल बन सकता है कि they are poikilotherms. You might have also noticed change in the color of the frog while they are in grasses and on dry land. They have the ability to change their body color to hide them from their enemies. तो यार यहाँ से एक सवाल आता है कैमफ्लेग क्या होता है। कैमफ्लेग एक तरीका है, एक तरह की एडेप्टेशन ही मानो, जो कि आपको अपने दुश्मनों से बचाता है। ये अपनी बॉडी का कलर सराउंडिंग के जैसा कर लेते हैं, इसी को अपन कैमफ्लेग कहते हैं। तो ये सवाल आ जाता है कभी कभी, कैमफ्लेग क्या है। This protective coloration is called mimicry. तो ये भी सवाल आता है कि protective coloration as a option में लिखा रहेगा कि इन कैमफ्लेग इज, तो ऑप्शन में रहेगा प्रोटेक्टिव कलरेशन, तो ये ध्यान रखना। लिखा है इसे मिमिक्री कहते हैं। You may also know that the frog are not seen during the peak summer and winter from extreme heat and cold. This is known as summer sleep and winter sleep. तो ठीक है, समर स्लीप करते हैं तो आपको यहाँ से एक क्वेश्चन और मिल जाएगा। समर स्लीप को हम एस्टिवेशन कहते हैं, विंटर स्लीप को हम हाइबरनेशन कहते हैं। दो क्वेश्चन यहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है मॉर्फोलॉजी।
Have you ever touch the skin of the frog? The skin is smooth, slippery due to the presence of mucus. ये क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि स्किन पर म्यूकस होता है, ये ध्यान रखना। स्केल्स नहीं होते, जैसे कि इनसे पहले वाली फिशेस जो थी उनके ऊपर स्केल्स मिलते हैं, यहाँ स्केल्स नहीं मिलते। The skin is always maintained in a moist condition. The colour of the dorsal side of the body is generally olive green with dark irregular spots. On the ventral side of the skin is uniformly pale yellow. नीचे वेंट्रल साइड पर देखो तो येलो मिलती है। The frog never drink water, ये स्टेटमेंट बन के नीट में आ सकता है, तो ध्यान रखना ये हमेशा पानी नहीं पीते, जबकि ये पानी में रहते भी हैं, बस ये स्किन से पानी को एब्जॉर्ब करते हैं। Body of a frog is divisible into head and trunk and a neck and tail are absent. Above the mouth a pair of nostril is present. Eye are bulges, ये सवाल यहाँ से बन सकता है कि बल्जेड आई होती है, थोड़ी बाहर को निकली हुई। And covered with a nictitating membrane. देखो तुम्हारे अंदर निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन यहाँ जो साइड में चली गई है, प्लाइका सेमी ल्यूनेरिस जिसे कहते हैं, जो कि आपके अंदर एक वेस्टिजियल ऑर्गन है, लेकिन यहाँ पर फंक्शनल होता है, जो आँख को ढक के रखता है। तो यहाँ पे मार्क कर लेना कि निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन पाई जाती है जो कि पानी के अंदर आँख को कवर करती है। On either side of the eye membranous tympanum, कान की जगह एक्सटर्नल ईयर नहीं होता, केवल कान का पर्दा जिसे आप कहते हो, टिम्पैनम पाई जाती है। And are receive sound signals. The forelimbs and hind limbs help in the swimming, walking, leaping and burrowing. यहाँ से क्वेश्चन बना सकते हैं कि इनके फोर लिम्ब हिंड लिम्ब किस में काम करते हैं, तो आप बताओगे स्विमिंग में काम करते हैं, वॉकिंग में, लीपिंग में, बरोइंग में। चार पॉइंट दिए हैं तो चारों याद कर लेना। The hind limb end in the five digit, सवाल है ये भी। अगले वाले जो हाथ होते हैं उनमें चार चार होते हैं डिजिट्स, और जो हिंड लिम्स होते हैं उनमें पाँच पाँच होते हैं। तो ये सवाल बनेगा, हिंड लिम्ब में पाँच डिजिट होते हैं, लार्जर होते हैं, मस्कुलर होते हैं, जबकि जो आपके फोर लिम्स होते हैं उनमें चार डिजिट होते हैं। ये भी सवाल बन सकता है। आगे लिखा है feet have webbed digits that help in swimming, मतलब वेब्ड का मतलब ये जो पैर उंगलियां यहाँ पर उठे हुई खाल ऐसे होती है इनकी स्किन, जिससे कि इनको तैरने में मदद मिलती है। And four frogs exhibit sexual dimorphism that mean male और फीमेल अलग अलग होता है। Male frog can be distinguished by the presence of sound producing vocal sacs. Male के पास वोकल सेक होती है, वो अपने मेटिंग पार्टनर को कोपुलेशन के लिए बुलाने में मदद करती है। चलिए आगे है एनाटॉमी। तो एनाटॉमी में सारा कुछ जो आप पढ़ोगे वो मोस्टली ह्यूमन से मैच करेगा, ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। जहाँ मैच नहीं करेगा वही इंपॉर्टेंट है, बाकी सब तुम्हें आता ही होगा। शुरू करते हैं। लिखा है the body cavity of frog accommodate different organs system such as digestive, circulatory, excretory, respiratory systems and with well developed structure and function. The digestive system consist of alimentary canal and digestive gland. तो यहाँ शुरू होता है डाइजेस्टिव सिस्टम। तुम्हारे में तुम्हें पता है माउथ है, इसोफेगस, फेरिंग्स है, इसोफेगस है, स्टमक है, large small intestine, large intestine, gall bladder, liver, pancreas, ये सब सामान है। तो इसी तरह से यहाँ पर भी मिलेगा।
यहाँ लिखा है alimentary canal is short because frogs are carnivores, तो छोटी होती है। यहाँ पर आपको ये स्टेटमेंट बना सकते हैं कि जो कार्निवोर्स होते हैं उनकी एलिमेंट्री कैनाल छोटी होती है। And hence the length of the intestine is reduced, the mouth open into buccal cavity, तुम्हारा भी ऐसे ही खुलता है, that lead to the oesophagus through the pharynx, तुम्हारा भी ऐसा ही है। Oesophagus is short tube that open into stomach which in turn continue in the intestine, तुम्हारा भी ऐसा ही है। And rectum and finally open by cloaca. तो यहाँ क्या होता है, यहाँ पर बॉडी से बाहर एनस नहीं खुलती है, यहाँ इनकी बॉडी में एक पोर होता है लास्ट में, that is called as the cloacal aperture. उस क्लोएकल अपर्चर में फाइनली रेक्टम खुलता है। लार्ज इंटेस्टाइन का बड़ा पार्ट आप इसे मान लो तो वो वहाँ खुलता होता है। मतलब यही इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर। यहाँ बॉडी में जो यूरिनरी ब्लैडर है, यूरेटर्स है, क्लोएका है, सब सामान, मतलब जो जितना भी रेक्टम है, सारे जो पोर्स है जितने बॉडी के, जो एक्सटर्नल ओपनिंग्स होती हैं, वो सारी की सारी आपकी केवल और केवल क्लोएका में खुलती हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर बन सकती है। यहाँ लिखा है as the intestine, rectum and finally open outside by the cloaca. Liver secretes bile that is stored in the gall bladder. तुम्हारा भी ऐसे ही करता है, लीवर बनाता है, वहीं जाता है। पैनक्रियाज एक डाइजेस्टिव ग्लैंड है जो कि प्रोड्यूस करती है पैनक्रियाटिक जूस, उसमें डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं, तुम्हें पता है। प्रोटियोलाइटिक भी होते हैं, कार्बोहाइड्रेट के तोड़ने वाले, प्रोटीन के तोड़ने वाले, मतलब हर तरह के जो एंजाइम्स है वो पैनक्रियाज से निकलते हैं। Food is captured by the bilobed tongue, ये एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि इनकी टंग जो है वो बाइलोब्ड होती है। Digestion of food takes place by the action of H C L and gastric juice. तुम्हारे पेट में भी ऐसे होता है, एच सी एल होता है, पी एच देता है एसिडिक, जिस पर कि आपके एंजाइम काम करते हैं। From the wall of the stomach, partially digested food called the chyme and is passed to the stomach to the first part of the small intestine. तुम्हारे में भी स्टमक के अंदर जो, जो आपका, अ, स्टमक के अंदर फूड होता है उसे काइम बोलते हैं। काइम फिर वहाँ से जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन को, और जो स्मॉल इंटेस्टाइन का पहला पार्ट है उसे ड्यूडिनम कहते हैं। ज़्यादातर डाइजेशन यहीं होता है। The duodenum receive bile from gall bladder, यहीं बाइल भी आता है, यहीं पर पैनक्रियाटिक जूसेस आते हैं। From the pancreas through a common bile duct, तुम्हारे में भी सीबीडी होती है, उसी से आते हैं। बाइल इमल्सीफाई, ये नेट टेंथ क्लास का सवाल है कि बाइल का फंक्शन बताओ। बाइल जो है वो फैट का इमल्सिफिकेशन करता है, यानी फैट को छोटे छोटे टुकड़ों में माइसिलीज में तोड़ देता है, जिससे कि लाइपेजेस जो होते हैं उसके ऊपर प्रॉपर काम कर सके। लिखा है bile emulsify fat and pancreatic juice digest carbohydrate and proteins. Final digestion takes place in the intestine. Digested food is absorbed by the numerous finger-like villi and inner wall of the intestine called villi or microvilli. The undigested solid waste move into the rectum and finally out by the cloaca. ठीक है, तो ये देखो सिंपल है, डाइजेस्टिंग के बारे में ज़्यादा बात भी नहीं, ना कोई एंजाइम बता रहे ना कुछ करने, ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि हमें पढ़ मतलब हमें आगे जाके पढ़ना ही है पूरा चैप्टर, तो यहाँ पर क्यों बताएं। पर फिर भी इन्होंने थोड़ा बहुत बताया, एक आधा सवाल जैसे कि बाइलोब्ड टंग है, ये वाला मेरे को लगता है आ सकता है, ठीक है, बाकी कुछ नहीं आएगा, बाकी तो ऐसे सिंपल है।
फिर लिखा है frog respire on land and the water by the two different method. In water skin act as aquatic respiratory organ. यहाँ से एक सवाल बन सकता है, सवाल आएगा क्यूटेनियस रेस्पिरेशन किसे कहते हैं, तो आपका ऑप्शन होगा कि जब रेस्पिरेशन स्किन के थ्रू होता हो तब उसे क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहते हैं। Dissolved oxygen in the water is exchange through the skin by diffusion. तो जितनी भी ऑक्सीजन होती है वो एक्सचेंज होती है डिफ्यूजन के थ्रू। ऑन लैंड जब ये ज़मीन पर होते हैं, the buccal cavity, skin and lungs act as the respiratory organ. ये मार्क कर लेना कि जब ज़मीन पर होते हैं तो सब जो है वो इनके रेस्पिरेटरी ऑर्गन की तरह काम करते हैं। Respiration by lungs is called pulmonary respiration. The lungs are a pair of elongated pink colour sac like structure present on the upper side of the trunk region, that is the thorax, तुम्हारी तरह। एयर एंटर थ्रू द नॉस्ट्रिल्स की जाती है into the buccal cavity and then to the lungs during aestivation. ये सवाल मार्क कर लो, नीट में आ सकता है यहाँ से। एस्टिवेशन के समय और हाइबरनेशन के समय ये क्या करते हैं, स्किन से ही गैसेस एक्सचेंज करते हैं। तो ये सवाल मेरे को लगता है बन सकता है और स्टेटमेंट बन के पूछा जाएगा, ठीक है ना, आ ही जाएगा। फिर है द वैस्कुलर सिस्टम। तो यहाँ थोड़ी सी, थोड़ा सा अलग है तुम्हारे से। यहाँ पर क्या होता है, जो एट्रियम और वेंट्रिकल्स होते हैं उनके अलग, उनसे अलग कुछ और एक्स्ट्रा चैम्बर्स जैसे कि जो है साइनस वेनोसस और कोनस आर्टीरियोसस, ट्रंकस आर्टीरियोसस या फिर कोनस आर्टीरियोसस पाए जाते हैं। ये एक खास बात है जो मेरे को लगती है जहाँ सवाल बना सकते हैं, बाकी नहीं बनाएंगे, बाकी कोई चक्कर नहीं है, सेम सा ही है। तो ये वाली बात बस ध्यान रखना कि यहाँ कोनस आर्टीरियोसस और साइनस वेनोसस दो अलग से चैम्बर होते हैं। जो आपके एट्रियम है उससे पहले एक चैम्बर साइनस वेनोसस और वेंट्रिकल के बाद एक chamber that is conus arteriosus, ठीक है ना। चलो लिखा है the vascular system of frog is well developed and close type. Frog have a lymphatic system also, तुम्हारे में भी होता है। The blood vascular system involve heart, blood vessels and blood. The lymphatic system consist of lymph and lymph channels in lymph nodes. Heart is a muscular structure situated in the upper part of the body cavity. It has three chambers, two atrium, one ventricle. तुम्हें पता है यहाँ इनकी बॉडी में ब्लड मिक्स जाता है। लेफ्ट एट्रियम में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, राइट एट्रियम में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, पर वेंट्रिकल में जाकर के बॉडी का ब्लड जो है वो मिक्स हो जाता है और बॉडी में जो ट्रांसमिट होता है वो मिक्स ब्लड ही होता है, क्योंकि इनको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा नहीं होती है, मतलब इनकी बॉडी में जो है इतनी रिक्वायरमेंट नहीं होती, हमें होती है, मैमल्स को ज़्यादा होती है, तो इसलिए इनकी बॉडी में मिक्स ब्लड ही काम कर देता है, ठीक है। तो यहाँ लिखा है कि heart is muscular structure situated in the upper part of the body cavity. It has three chambers, two atrium and one ventricle is covered by the membrane called pericardium. तुम्हारा हार्ट भी कवर होता है इसी से। A triangular structure that is, ये है सवाल, ये सवाल आने योग्य है, नीट में पूछा जा सकता है, बहुत अच्छा है, पढ़ लो, मार्क कर लेना, आएगा।
A triangular structure called the sinus venosus join the right atrium. तो ध्यान रखना, कोरो आपको याद होगा वेना केवा जो है वो राइट एट्रियम को ज्वाइन करती है, जिनमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। तो वेन वेना, इससे आपका याद रहेगा कि साइनस वेनोसस जो कि राइट एट्रियम से पहले का एक चैम्बर होता है। It receive blood through the major veins called the vena cava and the ventricle open into sac like conus arteriosus. Ventricle आगे फिर आर्टरी, आपको पता है वेंट्रिकल से जो निकलती हैं वो आर्टरीज होती हैं, तो इसलिए आपको याद रहेगा कि conus arteriosus is a chamber and that is start from the ventricle, मतलब वेंट्रिकल के बाद जो होता है वो स्टार्ट होता है। The blood from the heart is carried to the all part of the body by the arteries, arterial system जैसे तुम्हारे में होता है। The vein collect blood from the different part of the body to the heart and form the venous system. Special venous connection, ये मार्क करो, दो सवाल यहाँ से पूछे जाएंगे जो पेपर में आते हैं। लिखा है the special venous connection between the liver and the intestine as well as the kidney and lower part of the body are present. ये मार्क करो, बहुत पक्का सवाल है। लिखा है द स्पेशल वेनस कनेक्शन। पहली बात तो ये कि जो पोर्टल सिस्टम हम पढ़ेंगे यहाँ, पोर्टल सिस्टम वेन से वेन पर ख़त्म होते हैं, वेन से वेन, बस वेनस सिस्टम होता है, आर्टरीज नहीं होती। लिखा है कि द फॉर्मर, सॉरी, लिखा है कि स्पेशल जो कनेक्शन मिलता है लीवर और इंटेस्टाइन के बीच में। इंटेस्टाइन का जो फूड होता है वो एब्जॉर्ब होता है और एब्जॉर्ब होने के बाद हिपैटिक पोर्टल सिस्टम होता है, उसके थ्रू लीवर को भेजा जाता है। इसी तरह से जो आपका किडनी होती है और lower part of the body होती है frog की, उसके बीच में कनेक्शन होता है। The former is called hepatic portal system and the latter is renal portal system. सवाल आएगा क्या frog में हिपैटिक पोर्टल सिस्टम और रीनल पोर्टल सिस्टम मिलते हैं, तो आप बात बताओगे यस, दोनों मिलते हैं। The blood is compose of plasma and cell, the blood cells are RBC. तो यहाँ पर एक सवाल बनेगा जो कि आपको पता होना चाहिए। जैसे तुम्हारे में तो प्लाज्मा है, आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी सब है, पर तुम्हारी आरबीसी कैसी होती है? तुम्हारी आरबीसी ई न्यूक्लिएटेड होती है, न्यूक्लियस नहीं होता। ध्यान रखोगे यहाँ पर आरबीसी न्यूक्लिएटेड है और उनके अंदर पिगमेंट हीमोग्लोबिन मिलता है, ये तो है ही, पर ये ध्यान रखने योग्य बात है कि उनके अंदर न्यूक्लियस होता है और आपके अंदर न्यूक्लियस आरबीसी में नहीं होता। The lymph is different from blood, it lack few protein and RBC. आपको पता है कि लिम्फ में डब्ल्यूबीसी तो आ जाती है पर आरबीसी और बड़ी बड़ी प्रोटीन्स नहीं आती। The blood carries nutrient, gas और water to the respective site during the circulation. The circulation of blood is achieved by the pumping of the muscular heart. तो तुम्हारे में भी ऐसे ही मस्कुलर हार्ट पंप करता है, बॉडी में ब्लड जाता है, सही है, कोई चक्कर की बात नहीं है, आसान है। तो दो चार सवाल मेरे को लगता है यहाँ से बन सकते हैं, मैंने मार्क किया, आप ये मार्क कर लेना, यही आने की संभावना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है the excretion. The elimination of nitrogenous waste is carried out by a well developed excretory system and the excretory system consist of a pair kidney, ureter, cloaca भी यहाँ इसमें आएगा एंड यूरिनरी ब्लैडर। अब मैं तेरे को बताऊं आपको यहाँ पर एक बात, यहाँ पर थोड़ा सा स्पेशल केस है, जरा सा स्पेशल केस है, वो आप देखोगे इंपॉर्टेंट सी बात है, जो कि आपको टेस्टिस का और किडनी का कनेक्शन मिलेगा, तो वो यहाँ पर है थोड़ा अजीब, बाकी तुम्हारे जैसा ही चलेगा।
देखा है, these are compact dark red bean shape bean shape structure situated little posteriorly in the body cavity, तुम्हारी भी वही होती है। And both side of the vertebral column. Each kidney is composed of several structural function unit called nephrons और यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल्स भी इन्हें कहते हैं। टू यूरेटर, ध्यान से पढ़ना है, यहाँ से ध्यान से पढ़ना है, बस यही इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। लिखा है two ureters emerge from the kidney in the male frog. देखो मेल frog में दो यूरेटर निकलते हैं किडनी से, and the ureter act as a urinogenital duct. Ureter he urinogenital duct है, दे कैरी स्पर्म आल्सो, है ना, दे कैरी स्पर्म आल्सो, एंड वो जाकर के खुलते हैं क्लोएका में। ये वाली बात समझ आई? मेल में दो यूरेटर निकलते हैं, यूरिनोजेनाइटल एंड स्पर्म भी कैरी करते हैं, जाकर खुलते हैं क्लोएका में। But in female the ureter and oviduct, female में यूरेटर यूरिनोजेनाइटल पाथ नहीं शो करते, वहाँ ओविडक्ट अलग से खुलती है एग लेकर के, और वो अलग से खुलते हैं, ध्यान रखना है बस यही। The female the ureter and the oviduct open separately in the cloaca. The thin walled urinary bladder is present ventral to the rectum which also open into cloaca. Urinary bladder भी क्लोएका में खुलता है अलग से। And the frog excrete out urea, uricotelic हैं जब वो आपके कहाँ होते हैं, जब वो पानी मतलब पानी से बाहर होते हैं। और excretory waste are carried by the blood in the kidney where is separated and excreted. तो ये तुम्हें पता ही है कि किडनी क्या करती है, एक्सक्रीशन वेस्ट को हटाती है, दैट इज द यूरिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है the system for control and coordination. यहाँ ब्रेन वाले पार्ट की बात होगी तो थोड़ा थोड़ा मैच करेगा, मैच ही करेगा, ज़्यादातर मैच कर जाएगा तुमसे, वो आप फिर आपको पूरा चैप्टर पढ़ाया जाएगा तो आप पढ़ लोगे। The system for control and coordination is highly evolved in the frog and it include both neural system and the endocrine gland, दोनों होती है। The chemical coordination of various organs of the body is achieved by the hormones which are secreted by the endocrine glands. The prominent endocrine gland are, तो तुम्हारे में भी पिट्यूटरी है, थायराइड है, पैराथायराइड है, थाइमस है, पीनियल बॉडी है, पैनक्रेटिक आइसलेट तुम्हारे में भी है, एड्रिनल ग्लैंड है, गोनाड्स है, सभी हैं तुम्हारे में भी। And the nervous system is organise into central nervous system, तुम्हें पता है तुम्हारे में भी यही होता है। सी एन एस दो भागों में बटा होता है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड में, ये सवाल है। और उसके बाद होता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, जिसमें कि दो तरह की नर्व आती हैं, क्रेनियल और स्पाइनल नर्व। यहाँ से एक सवाल बनेगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तुम्हारे में क्रेनियल नर्व बारह पेयर होती हैं, जबकि यहाँ क्रेनियल नर्व टेन पेयर होती है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, बहुत ज़्यादा आपके में बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। आपके में बारह पेयर है तो यहाँ टेन पेयर है, मैच नहीं कर रहा है ना, थोड़ा कम है। लिखा है ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, तो तीन तरह के केस हैं नर्वस सिस्टम में, सी एन एस है, पी एन एस है और ए एन एस है। सी एन एस में स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन आते हैं, आपका जो पी एन एस है वहाँ स्पाइनल कॉर्ड और क्रेनियल नर्व्स आती है। जो आपका ए एन एस है वो ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम है, जो कि स्वतः ही अपने आप ही काम करता होता है। ठीक है, ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम इनवॉलेंट्री होता है, मतलब वॉलेंट्री केस नहीं होता, इनवॉलेंट्री मसल्स जो होती है उनके ऊपर काम करता है।
इसमें दो केस होते हैं, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो काम करता है उसका उल्टा काम पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम करता है। ये आपकी किताब में दिया नहीं है, मतलब वहाँ जहाँ पढ़ोगे ह्यूमन वाले में वहाँ भी ज़्यादा इसके बारे में बात नहीं करी गई है, लेकिन मैं बता दूँ सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो होता है वहाँ ज़्यादातर जो नर्व एंडिंग्स होती है वहाँ एड्रीनलिन हार्मोन निकलता होता है, पैरासिम्पैथेटिक में एसिटाइल कोलाइन निकलता होता है, ठीक है ना। तो बहुत सारी, बहुत सारे अंतर है दोनों के बीच में, पर ध्यान रखना। जैसे कि, जैसे कि मान लो अगर मैं कहूँ कि हार्ट बीट को बढ़ाता है सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, तो बाकी पैरासिम्पैथेटिक उसको नॉर्मल करता है। ये ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम का हिस्सा है। लिखा है there are ten pairs of cranial nerve arising from the brain. Brain is enclosed in a bony structure that is called as the cranium, जिसे क्रेनियम कहते हैं, ब्रोन ब्रेन बॉक्स कहते हैं। तुम्हारे में भी क्रेनियम है, ये रहा। The brain is divide into forebrain, mid brain, hind brain, तुम्हारा भी ऐसे ही है। फोर ब्रेन इंक्लूड द, यहाँ पर ये याद कर लेना, तुम्हारे में भी मिलेगा same to same. Forebrain के अंदर ऑल्फैक्टरी लोब्स होती है और आपका पेयर्ड सेरेब्रल हेमिस्फीयर होता है, दो भाग होते हैं जो ये वाले, एंड अनपेयर्ड डायनसेफेलोन होता है। तो आपको डायनसेफेलोन आप पढ़ोगे, डायनसेफेलोन में फिर आगे फर्दर पढ़ते हैं आपका थैलेमस, एपिथैलेमस और हाइपोथैलेमस, ये डायनसेफेलोन के हिस्से होते हैं, डायनसेफेलोन के पार्ट है, ठीक है। मतलब डायनसेफेलोन फोर ब्रेन का ही पार्ट होता है जो कि सेंटर में होता है, इस सेरेब्रल हेमिस्फीयर के अंदर होता है, नीचे अंदर बीच में। The mid brain is characterised by the pair of optic lobes, तुम्हारे में भी मिड ब्रेन में ऑप्टिक लोब्स होती है। हिंड ब्रेन में यहाँ सेरेबेलम है, मेडुला ऑब्लोंगेटा है, and medulla oblongata passes through the foramen magnum. ये क्वेश्चन है जो बहुत अच्छा सवाल है, यहाँ पर बनेगा। एक पोर होता है, एक छेद होता है जहाँ पीछे यहाँ पर स्पाइनल कॉर्ड होती है, तो उसके ऊपर एक पोर होता है, वहाँ से जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड है वो आपकी मतलब मेडुला ऑब्लोंगेटा जो होता है वहाँ से स्पाइनल कॉर्ड में कंटिन्यू होता है। फिर नीचे स्पाइनल कॉर्ड है तो वो फोरामन मैग्नम से कंटिन्यू होता है, ठीक है। तो ध्यान रखना इनटू स्पाइनल कॉर्ड। तो जो लास्ट पार्ट है ब्रेन का that is the medulla oblongata, वो फिर नीचे स्पाइनल कॉर्ड में जाएगा, वहाँ से वहाँ एक पोर होता है उसे फोरामन मैग्नम कहते हैं, वहाँ से कंटिन्यू करता है, which is enclose with the vertebral column. तो पूरी जो स्पाइनल कॉर्ड है वो आपके पीछे वर्टिब्रल कॉलम के अंदर बंद होती है, इसी तरह frog में भी पाई जाती है, ठीक है ना। चलो okay, next and the next is जो सेंसरी पार्ट है, the frog and different type of sense organ, namely frog organ of touch, sensory papilla, taste buds, smell buds and vision, eye, hearing, tympanum with internal ears. Out of these eyes and internal ear are well organized structure and the rest of cellular aggregations around the nerve ending. Eyes in a frog are a pair of spherical structures situated in the orbit in the skull. These are simple eye possessing only one unit. External ear is absent, ये तुम्हें पता है, तुम्हारे में होते हैं एक्सटर्नल ईयर और बाकी इनमें एब्सेंट होते हैं। केवल अंदर कान का पर्दा that is tympanum पाई जाती है जो कि बाहर से दिखता है।
ये भी सवाल मेरे को लगता है ये बना सकते हैं, तेज हैं कि वो दिखता है बाहर से या नहीं दिखता है, ऐसा सवाल बना देंगे। The ear is an organ hearing as well balancing, तो ये भी तुम ध्यान रखना, तुम्हारे में भी ईयर जो है बैलेंसिंग का काम करता है और सुनने का भी काम करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सेक्सुअल सिस्टम ऑफ रिप्रोडक्शन का। उसमें एक थोड़ा सा पेज है जरा सा, उसको एक बार फोटो ध्यान से देखने दोनों के। ये फोटो देखो आप यहाँ पर मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आप देख सकते हो ध्यान से, these are the kidneys. ये किडनी दिख रही है ना, किडनी के यहाँ पर, यहाँ किडनी के ऊपर यहाँ टेस्टिस है, यहाँ पर फैट बॉडीज होती हैं उसके ऊपर। और आप देखो कि टेस्टिस से जो है आ रहा है वो यूरिनोजेनाइटल ट्रैक्ट है, they are not ureter. Male में यूरेटर्स या यूरिनोजेनाइटल ट्रैक्ट जिसे कहते हैं वो सीधे आकर के क्लोएका में खुलते हैं। ये वाली बात आप ध्यान रखना, बॉडी से बाहर केवल क्लोएका खुलती है। फीमेल में जबकि ऐसा नहीं होता है, यहाँ पर टेस्टिस का कनेक्शन किडनी से होते हुए है। यही एक भयंकर लेवल का सवाल है जो यहाँ से बनाएंगे, बाकी चक्कर नहीं है, बाकी नहीं आएगा। यही मेरे को लगता है पूरा पक्का सवाल है, आएगा भी पढ़ोगे यही पूछा जाएगा। जबकि फीमेल में ऐसा मसला नहीं है, वहाँ ओवरी का अलग कनेक्शन है, ओवरी से ओविडक्ट है जो क्लोएका में अलग खुलती है, और मेल में ये इकट्ठा ही यूरेटर के साथ में आके खुलता है, ठीक है ना। बस यही है, थोड़ा सा ध्यान से नीचे देखोगे फीमेल में देखो आप ओविडक्ट अलग है, आप देख सकते हो ओवरी ये है, ये ओविडक्ट है, ओविडक्ट समझ रहे हो, यहाँ ओवम है बहुत सारे जो कि आकर के क्लोएका में अलग से खुला है, और नीचे यूरेटर आ रहा है, यूरेटर अलग से आकर के क्लोएका में खुलता है। बस इतनी सी बात ध्यान से पढ़नी है, बस हो गया काम, क्लियर है। चलो लिखा है frog have well organised male and female reproductive system. Male reproductive organs consist of a pair of yellowish ovoid testes which are found adhere to the upper part of the kidney. ये एक भयंकर बात है जो कि अलग है। और and, and, and by a double fold peritoneum called the mesorchium, इससे कवर है, इससे जुड़ा है। वासा इफ्रेंशिया, ये सवाल यहाँ से बन सकता है। वैस इफ्रेंस कितनी है, 10 से 12 नंबर में है, ये क्वेश्चन बन सकता है। In number that arise from the testis, तुम्हारे में भी टेस्टिस से बाहर वैस इफ्रेंशिया आती है, फिर एपिडिडाइमिस होती है। लिखा है they are enter the kidney on their either side, ये ध्यान रखना कि वैस इफ्रेंशिया कहाँ घुसती हैं, किडनी में जाती है। And open into Bidder's canal. मेरे को लगता है ये एक सवाल है जो नीट में आने योग्य है, आएगा भी यही, मार्क कर लो, पक्का आएगा। लिखा है दे, देखो वैस इफ्रेंशिया निकलती है किडनी में घुसती है, जब बाहर निकलती है there is canal that is called the Bidder canal, finally communicate with the urinogenital duct that is ureter से, and that come out from the kidney and open into the cloaca. तो क्लोएका में खुलते हैं, तो जो यूरेटर था वही बन गया फिर यूरिनोजेनाइटल डक्ट, जिसमें स्पर्म भी अब होंगे। The cloaca is small and open into the cloaca is a small median chamber and that is used to pass fecal matter, urine and sperm बाहर। तो ये ध्यान रखना, मेल में फीकल मैटर भी उसी से आता है बाहर, यूरिन भी, स्पर्म भी, सब उसी से आता है। The female reproductive organ include a pair of ovary. The ovary are situated near the kidney and there is no functional connection between the kidney and the ovaries. यहाँ कोई कनेक्शन नहीं होता। A pair of oviduct arise from the Ovaries opens into the cloaca separately. तो ओ, जो ओविडक्ट होते हैं वो अलग से क्लोएका में खुलते हैं, यूरेटर का कोई कनेक्शन नहीं है। A mature female can lie the 2500 से 3000 अंडे एक समय में दे सकती है। Fertilization is external, 2500 to 3000 ova at a time. Fertilization is external and takes place in water. तो ये एक सवाल है, ये, ये भयंकर सवाल है ये भी। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है जबकि सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म प्रॉपर है, फिर भी फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है। और यहाँ जो एम्ब्रियो होता है उसके बचने के चांस बहुत कम होते हैं, पेरेंटल केयर यहाँ नहीं होती, तो इसलिए मेंढक बचते नहीं ज़्यादा। Development involve a large larval stage that is tadpole. इनका लार्वा होता है जिसमें टेल होती है। Tadpole undergoes metamorphosis into adult, तो यहाँ पर टेल खत्म हो जाती है, फिर वो एडल्ट बन जाता है। Frogs are beneficial for mankind because they eat insect and protect the crop. Frog maintain the ecological balance because these serve as an important link for food chain and food web in the ecosystem. In some country, the muscular leg of the frog are used as a food by man. तो कुछ जगह खाया भी जाता होगा, ठीक है। तो ये था आपका frog. देखो इसमें से जो सवाल आने थे मैंने मार्क कर दिए हैं, ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। एक सवाल अगर frog का आया भी तो वो इसमें से ही पूछ लिया जाएगा। इस पर ज़्यादा अपनी ज़्यादा मतलब फोर्स ना लगाना, ज़्यादा पागल ना हो जाना, इतना ही पढ़ना है, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर frog खत्म हो जाता है और ये चैप्टर भी हमारा खत्म हो जाता है। अर्थवर्म पेपर में नहीं आ रहा है, बिल्कुल नहीं आ रहा है, तो अर्थवर्म को हम पढ़ेंगे नहीं, बाद में कभी मन करेगा तो वीडियो डाल देंगे। इसके बाद हम सेल चैप्टर को इलेवंथ क्लास में शुरू करने वाले हैं और साथ ही साथ हम ट्वेल्थ क्लास में मॉलिक्यूलर BIOLOGY को शुरू करने वाले हैं। तो चलिए, आपका सहयोग बना रहा तो हम इस कोर्स को दिसंबर तक पूरा कर लेंगे। लगातार आप देखते रहिएगा, जितने भी लोग देख रहे हैं अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब कुछ कीजिएगा और भाई सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आपने पूरी वीडियो देखी है तो। थैंक यू सो मच पूरी देखने के लिए। टेक केयर, बाय बाय।